भगवान राम पर ऐसे तो कई डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स और टीवी सीरियल्स बनाए गए हैं। इसमें भगवान राम के लंकागमन समेत उनकी जीवन गाथा को बयान किया गया है। भगवान राम की तरह ही ब्रिटिश राज में कुछ और भारतीय भी विदेश गए थे। भारतीयों की कहानी को बयान करने के लिए सिडनी का एक शख्स भारत के अलग अलग स्थानों पर डॉक्यूमेंट्री बना रहा है।
सर, ये जो आप डॉक्यूमेंट्री बना रहे हैं, इसका नाम क्या है और इसका उद्देश्य क्या है?
इसका नाम है Lord Ram in exile an epic journey of survival for the global Girmitiyas. तो अगर आप पूछे कि गिरमिटियर्स कौन है तो मैं बता सकता हूँ।
जी बताइए।
हाँ, गिरमिटियर्स वो लोग हैं लगभग एक मिलियन 1.2 मिलियन यहाँ के यंग इंडियन मैन, वीमेन और चिल्ड्रन को जो ब्रिटिश और आधा यूरोपियन पावर्स जो थे उठाकर यहाँ से ले गए थे और बहुत सारे कॉलोनियल जो कॉलोनीज थे वहाँ पर काम करने के लिए। लगभग इसका शुरुआत हुआ था 1828 में और इनका अंत हुआ है नाइनटीन सेवनटीन में। तो आज के समय में लगभग 12 मिलियन उनके जो डिसेंडेंट्स है, इंक्लूडिंग मैं और मेरे साथ मेरा भाई यहाँ पे है, मेरा नेफ्यू है, वो सभी उनके हम वंशज है। तो उनको गिरमिटियर्स कहते हैं। यहाँ से हमें
तो आपने राम के नाम पर आपने बताया जैसे राम का वनवास हुआ था, तो इनके वनवास और उनके वनवास में क्या अंतर आप दिखा रहे हैं?
आ, अंतर भी दिखाएंगे और सिमिलरिटीज दिखाएंगे और मेन जो इसका मुद्दा है वो बताएंगे कि जब गिरमिटियर्स अपने आप को बहुत दूर, हज़ारों मील दूर पाए थे, तो उनका ये दिलासा दिल में होता था कि भाई हमारा जो भगवान राम अगर चौदह साल वनवास काट सकते हैं तो हम पाँच साल वनवास काट कर फिर लौट लौट आएंगे। लेकिन और लगभग पच्चीस परसेंट लौट आए, बाकी के वहाँ पर रोक लिया गया। तो राम जी तो फोर्टीन इयर्स बाद लौट कर आ गए, लेकिन बाकी के जो गिरमिटियर्स है वो ज़िंदगी भर वहीं रहे और वहीं पे काम किए और फाइनली एक वो मरी गए वहाँ पर।
भारत में किन किन जगहों पर इसकी आप शूटिंग जो आपने डॉक्यूमेंट्री कर रहे हैं वो किन किन जगहों पर होगी और कितने दिन की शूटिंग हो रही है?
ये शुरुआत अयोध्या, वहीं राम जी का वनवास शुरू हुआ था, वहीं समझो वहाँ से हमारे लोगों का वनवास शुरू हुआ, तो वहाँ से हम फिर जाते हैं प्रयागराज और उसके बाद चित्रकूट, उसके बाद पंचवटी, फिर हम्पी, लेपाक्षी, रामेश्वरम और फिर बस्तर में सेवनटीन ऑफ जनवरी को फिल्मिंग जो है वो फिनिश हो जाएगा।
ये थे हमारे साथ सतीश राय जी, जो एक राम के नाम पर ही गिरमिटियंस की एक डॉक्यूमेंट्री बना रहे हैं और उनके जीवन को दिखा रहे हैं। ईटीवी से रामांशी मिश्रा, लखनऊ।